दोस्तों आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं अपनी वाइक में कि हमारी वाइक कितरा चली है और जो हमने अभी लाश्ट वार में चलाई है गाड़ी वो कितना हमारी गाड़ी चल चुकी है ठीक है तो उसके वारे में आपको यहाँ से रीडिंग है वो आपको यहां पे हम दिखाने वाले हैं ठीक है तो यहां पे हम क्या करते हैं इसको चेंज कर लेते हैं ठीक है तो यहां पे जो हमारी गाड़ी अभी तक कुल कितना चली है 1660 किलो मेटर चल चुकी है हमारी गाड़ी ठीक है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि हमा यहां पे यह वाली जो मोड वाली है बटन इसको आपको फ्रेज करना ऐसे ठीक है तो यहां पे ट्रिप यह आ चुका है यहां पे आप देख सकते हैं लिखा है ट्रिप यह ठीक है जो ट्रिप यह पे आपको क्या करना यह से सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद में जो सेट वाला है वो सारे जितने भी किलोमेटर था वो कट गया है जीरो हो गया ठीक है तो इसो जीरो करके आप गाड़ी जितनी भी ड्राइब करेंगे जितनी किलोमेटर यहां पे सो होता जाएगा और यह आपका अलग ही रहेगा कि आपको पता चल जाएगा जोब आप गाड़ी की है या चलाई है उसके बाद में अगर आप पीछे का डिरुएसन देखना पीछे का कितने किलुमिंटर गारी टोटल चली है वो भी आपको यहां पे सो हो जाता है ठीक है और इसके बाद में अगर दूसरी ड्राइब आप देखना जाते हैं तो यहां पर थोड़ा सा आप मोड वाली बटन को प्रेस करेंगे एक बार तो ट्रिप भी आया चुका है ट्रिप भी में यहां पर देख सकते हैं 900 किलो मेंटर है हमारा ठीक है तो इसको भी आप डिलीट कर सकते हैं और अपने हिसाब से तरी यहां पे हम फिर से करते हैं तो यहा पे जो speed वगिरा है वो यहां पर चेंज़ करने का थोड़ा बनाये गया system ठीक है तो को हम फिर से प्रेस करते है नग मोड को तो यहां पे जो total हमारी गाड़ी कितनी चल चुकी है वो यहां पर सो कर रहा है, 16, 60 km, 0.5 km, ठीक है, तो यहां पर इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, उसके बाद में, यहां से हम ट्रीप ये को सेलेक्ट कर देते हैं, क्योंकि जब भी हम जाते हैं, तो हमें पता चलता रहता है, कि ट्रीप ये में कितनी गाड़ी हमारी चल चुकी है या चल रही है, ठीक है, तो इसलिए हम जादा तर गाड़ी को ट्रीप ये मोड में ही रखते हैं, तो वीडियो आपको पसंद आएगा हो, तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर प्रेस करें,